Hey guys, welcome to this video. So finally वो दिन आ चुका है जिस दिन का आपने इंतज़ार काफ़ी समय से किया हुआ है। Generally 3 year maharashtra CET law exam होता है मई या जून के महीने में, बट ड्यू टू कोविड 2020 में ये exam नवंबर के महीने में हुई थी और इस बार 2021 में 4 और 5 अक्टूबर को होने जा रही है। I believe आपने आपका Hall Ticket download कर लिया होगा, आपको पता चल गया है आपका सेंटर कहाँ पे है, कौन से दिन को है, 4 को है या फिर 5 अक्टूबर को है, कितने बजे है, क्या रिपोर्टिंग टाइमिंग है, वो सब चीज़ें आपने जरूर कर लिया होगा। Okay, so in this video I am going to give you some tips and tricks for exam day. आपको क्या करना चाहिए अभी से लेके exam तक। सो, सबसे पहले I believe आपने ये किट ऑलरेडी क्रिएट कर लिया होगा, जो मैंने आपको एक वीडियो में बताया था कि आपका Hall Ticket आपके पास होना चाहिए, ओरिजिनल आईडी प्रूफ, ओके, ये आपके पास होना चाहिए। आइडियली आई रिकमेंड कि आप 2 आईडी प्रूफ रखिए। मास्क, बॉल पेन्स होने चाहिए आपके पास, एक सैनिटाइजर का छोटा सा बॉक्स होना चाहिए, कलर्ड फोटोग्राफ जो आपको यहाँ पे पेस्ट करना है, ओके, तो ये आप यहाँ पे इसको चिपका दीजिए, और एक वाटर बॉटल जो ट्रांसपेरेंट होना चाहिए, ओके। इसके साथ में डिक्लेरेशन फॉर्म या फिर एफिडेविट अगर वो अप्लीकेबल है तो, अगर वो अप्लीकेबल नहीं है तो उसकी कोई ज़रूरत नहीं है। फाइन, Hall Ticket पे जो भी इंस्ट्रक्शंस लिखे हैं उसको आप अच्छी तरीके से पढ़ लीजिए। Exam दिन को आपको क्या करना है, ये कुछ बेसिक इंस्ट्रक्शंस है, और उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि टेस्ट टेकिंग स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए। सबसे पहले आज के दिन या अगर आपकी exam 5 तारीख को है तो आप प्रॉपर रेस्ट लीजिए, ओके, अच्छी नींद लीजिए। एग्जामिनेशन सेंटर पे आप टाइम पे पहुंचिए जो आपका रिपोर्टिंग टाइम है, क्योंकि काफ़ी सारा लंबा प्रोसेस होता है वहाँ पे। आपको चेक किया जाएगा, आपके, आपको बैग रखना होगा, ओके, आपको एक कंप्यूटर असाइन किया जाएगा, तो वो सब चीज़ों में थोड़ा सा समय लगता है। तो अगर आप टाइम पे पहुँचेंगे तो वहाँ पे आपको किसी भी प्रकार का स्ट्रेस नहीं होगा। जो भी गाइडलाइंस या इंस्ट्रक्शंस दिए जाएंगे वहाँ पे उसको आप फॉलो कीजिए। आपको जब Laptop या Desktop असाइन किया जाएगा वहाँ पे इंस्ट्रक्शंस लिखे होंगे, उसको आप अच्छे तरीके से पढ़ लीजिए। टेस्ट स्टार्ट करने के पहले आपको कुछ समय दिया जाएगा जहाँ पे आपको इंस्ट्रक्शंस पढ़ने होते हैं, तो उसको आप अच्छी तरीके से पढ़ लीजिएगा। Don't start with any fixed mind set, okay. तो आपने पहले से अगर कोई मन में स्ट्रैटेजी बना ली है कि मैं इसी प्रकार से जाऊंगा, इसी तरीके से करूंगा, तो वैसा मत कीजिए। पेपर में अगर कोई चेंज आया तो आपको तकलीफ होगी उस टाइम पे, okay. And yes, be positive, trust your hard work. आपने काफ़ी लंबे समय से, अ, मेहनत किया है इस exam को लेके, तो बी पॉजिटिव, आपका exam अच्छा जाने वाला है। जब पेपर स्टार्ट होगा आपको देखना है कि ये सेक्शन वाइज है, जैसे कि 2020 तक हुआ करता था, या फिर जम्बल्ड है। चाहे जो भी हो, आपको स्टार्ट करना है ईजीएस्ट सेक्शन से या फिर ईजीएस्ट क्वेश्चन से, okay. It will give you a confidence. जब आप कोई चीज़ अच्छी करनी स्टार्ट करते हो आपका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ जाता है। तो आप ईजीएस्ट क्वेश्चन या ईजीएस्ट सेक्शन यहाँ से आप स्टार्ट कीजिएगा। Don't spend too much of time on any one question.
अगर आपको कोई क्वेश्चन में बहुत ज़्यादा समय लग रहा है, आप उसको अवॉइड करके आप नेक्स्ट क्वेश्चन पे चले जाइएगा, उसको मार्क कर दीजिएगा ताकि आप उसको बाद में कर पाओ। Okay, and stay calm and don't panic during the test. Okay, चाहे कैसा भी पेपर हो, हो सकता है पेपर बहुत ज़्यादा ईजी भी हो सकता है, ओके, डिफिकल्ट तो हो ही सकता है पर ईजी भी हो सकता है। तो वहाँ पे आपका एक्साइटमेंट लेवल, आपको सब कुछ काम माइंड के साथ ही वहाँ पे टेस्ट देना है, ठीक है। बहुत ज़्यादा एक्साइट नहीं होना है। पेपर बहुत ज़्यादा वैसे ईजी तो आएगा नहीं, okay, moderate to difficult level में ही होता है। सो, अगर डिफिकल्ट भी है पेपर तो आपको कोई पैनिक नहीं करना है, क्योंकि अगर वो पेपर डिफिकल्ट है तो it is not only for you, okay, it is for all the students. तो आपको घबराने की बात नहीं है। कट ऑफ कॉलेजेस के नीचे ऊपर हर साल होते हैं। एक चीज़ याद रखना है, चाहे कुछ भी हो जाए आपको सारे के सारे 150 क्वेश्चन जरूर करके आने हैं। लास्ट के कुछ मिनट में आपको जरूर चेक करना है कि आपका कोई क्वेश्चन छूट तो नहीं गया। अगर कोई क्वेश्चन छूटा होगा उसको आप रैंडम टिक, जिसको हम तुक्का बोलते हैं, वो आप जरूर करके आइएगा, क्योंकि इसमें आपका कोई नुकसान नहीं है, क्योंकि नेगेटिव मार्किंग नहीं है इस पेपर में। ओके, सबमिट पेपर, आप आपके हाथों से लास्ट के 30-40 सेकेंड में आप पेपर सबमिट कीजिएगा। I will not recommend automatic submission, okay, तो आप अवॉइड कीजिएगा उसको। आप आपके हाथों से ही लास्ट के कुछ भी सेकंड्स बचे होंगे, भले 10 सेकंड बचे हैं, आप उसमें खुद से ही आप सबमिट कीजिएगा। एंड जब आपका पेपर हो जाए, रिवॉर्ड योर सेल्फ, क्योंकि आपने जिस दिन का इंतजार किया था, जिसके लिए आपने काफ़ी मेहनत किया था, ओके, वो आपने exam दे दिया है। And do something simple that you enjoy, ठीक है। जो पेपर होगा, आई ऑलरेडी ये मैंने आपको बता दिया है कि आपके पास 120 मिनट होंगे, ऑनलाइन टेस्ट होगा, 150 क्वेश्चंस होंगे स्टार्टिंग के 5 मिनट में, ओके। और अगर आपने ऑलरेडी मॉक्स काफ़ी सारे लिख लिए हैं तो ये टाइम आप कम कर सकते हो ताकि आपको यहाँ पे ज़्यादा टाइम मिले। You have to know the paper, paper में वो जम्बल्ड है, किस प्रकार से क्वेश्चंस पूछे गए हैं, ओके, कहाँ पे रिव्यू का ऑप्शन है, कहाँ पे सबमिट का ऑप्शन है, कहाँ पे नेक्स्ट का ऑप्शन है, ये चीज़ें आप यहाँ पे समझने की कोशिश कीजिए। जितना समय आप यहाँ पे कम लेंगे उतना आपको यहाँ पे ज़्यादा समय मिलेगा, okay. Same goes to last के 5 मिनट्स। अगर आपने ऑलरेडी मॉक टेस्ट दिया है, आपको अगर सब चीज़ें पता है तो यहाँ पे भी आप कम समय में वो सारी चीज़ें कर सकते हैं, बट मेक श्योर कि आप कोई भी क्वेश्चन आप छोड़े ना, ओके। एंड ये स्ट्रेटेजी आपको फॉलो करना है क्योंकि ये एक कॉम्पिटिटिव exam है जहाँ पे आपको कम समय दिया गया है क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए, तो आपका 11 मिनट में 15 क्वेश्चंस, ओके, ये आपको करने का गोल होना चाहिए। हर 11 मिनट में 15 क्वेश्चंस। एक आध क्वेश्चंस होंगे जहाँ पे आपको थोड़ा ज़्यादा समय लग सकता है, और अगर बहुत ज़्यादा समय लग रहा है तो आप नेक्स्ट क्वेश्चन पे चले जाइए, okay. No time for ego. So basically अगर कोई क्वेश्चन है, मान लीजिए कि आपका कोई चैप्टर है जिसमें आपने बहुत ज़्यादा मेहनत की थी, अगर उस चैप्टर से कोई क्वेश्चन आ गया, उसको सॉल्व करने में समय लग रहा है, तो उसको आप मत कीजिएगा, आप आगे वाले क्वेश्चन पे आप चले जाइएगा, ओके। क्योंकि अगर किसी क्वेश्चन पे आपने ज़्यादा समय दे दिया तो आपको बाकी के क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए कम समय होंगे, okay. And yes, believe you can do it, okay, we believe in you. आपको आपके ऊपर भरोसा रखना है कि आपका टेस्ट अच्छा जाएगा।
And we wish you all the very best for your exam. Okay, do well. Thank you.